जय हिंद साथियों, स्वागत है एक बार फिर से एक नए वीडियो में। मैं शिवम, आप देखना शुरू कर चुके हैं windows classes. कैसे दोस्तों, आशा करता हूँ अच्छे होंगे और एग्जाम की तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन ये रहा, इनमें से कौन सा नृत्य महाभारत के कथाओं पर आधारित है? कौन सा नृत्य है दोस्तों? ऑप्शन देखिए, डंडा नृत्य है, भरतनाट्यम है, सरहुल नृत्य है या फिर पंडवानी है। इनमें से कौन सा नृत्य है ये आपको बताना है। जी दोस्तों, अगर आप ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, पंडवानी नृत्य। महाभारत की कथाओं पर पंडवानी नृत्य किया जाता है। ठीक है दोस्तों, व्याख्या देखिए क्लियर हो जाएगा। इस वीडियो का मेन पार्ट होता है व्याख्या। पंडवानी महाभारत की कथाओं पर आधारित होती है। पांडव इसके नायक होते हैं। छत्तीसगढ़ में झाड़ू राम देवांगन और तीजन बाई आदि इसके प्रमुख कलाकार हैं। तो आपको नाम याद रखना है दोस्तों, ये नाम पूछा जाता है, झाड़ू राम देवांगन और तीजन बाई। ठीक है दोस्तों, बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से किस समाज के साथ घनश्याम गुप्ता का संबंध था? कौन सा समाज है दोस्तों? ऑप्शन देखिए, आर्य समाज है, ब्रह्म समाज है, प्रार्थना समाज है या फिर रामकृष्ण मिशन से है। इनमें से कौन सा ऑप्शन आपको सही लगता है, अपना राइट आंसर टिक करें। जी दोस्तों, अगर आप ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, आर्य समाज। व्याख्या देखते हैं। घनश्याम सिंह गुप्ता का संबंध आर्य समाज से रहा है। ये 1937 में मध्य प्रांत विधानसभा के अध्यक्ष भी रहे तथा उन्होंने दुर्ग जिला हरिजन सेवक संघ की स्थापना की। ठीक है दोस्तों, अगर आप सभी क्वेश्चन को ऐसे ही डिटेल से पढ़ना चाहते हैं तो उसके लिए आप प्लेलिस्ट विजिट करें। cg gk एस्टाफेक के नाम से आपको मिलेगा। ऊपर आई बटन में लिंक मिल जाएगा प्लेलिस्ट का, वहां से आप जाकर डायरेक्टली सभी वीडियो एक साथ देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैन पार्ट में तिब्बतियों को किस वर्ष बसाया गया? ऑप्शन देखिए दोस्तों, 1960 में, उन्नीस सौ पैंसठ में, 1964 में या फिर 1966 में। तो इनमें से किस वर्ष बसाया गया दोस्तों, ये आपको बताना है। जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी, उन्नीस सौ पैंसठ में। व्याख्या देखिए, उन्नीस सौ पैंसठ में तिब्बती शरणार्थियों को सरगुजा के मैन पार्ट में बसाया गया था। इसे छोटा तिब्बत के नाम से भी जाना जाता है। मैन पार्ट को छत्तीसगढ़ का शिमला कहा जाता है। ये आपको याद रखना है दोस्तों, यहाँ से डायरेक्टली क्वेश्चन बनता है। क्लियर है दोस्तों, इस क्वेश्चन में बस इतना ही। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। छत्तीसगढ़ के गांधी कहे जाते हैं, किसे कहा जाता है दोस्तों? ऑप्शन देखिए, ई राघवेंद्र राव को, रविशंकर शुक्ल को, सुंदरलाल शर्मा को या फिर ठाकुर प्यारेलाल को। इनमें से कौन सा ऑप्शन आपको सही लगता है, अपना राइट आंसर टिक करें।
जी दोस्तों, अगर आप ऑप्शन सी के साथ जा रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, सुंदरलाल शर्मा। व्याख्या देखिए, पंडित सुंदरलाल शर्मा को छत्तीसगढ़ में राष्ट्रीय जागरण का अग्रदूत तथा छत्तीसगढ़ का गांधी कहा जाता है। इनका जन्म 1881 में राजिम के चंद्रसूर में हुआ था। यह एक महान समाज सुधारक थे। 1918 में छत्तीसगढ़ राज्य की प्रथम संकल्पना पंडित शर्मा ने की थी। तो आपको यहाँ पे ध्यान देना है दोस्तों, जो डेट दिया गया है जन्म 1881 में, 1918 में संकल्पना की थी। क्लियर है दोस्तों। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। किस वर्ष छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा शाकंभरी योजना प्रारंभ की गई थी? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। ऑप्शन देखिए, 2004 में, 2005 में, 2007 में या फिर 2008 में। इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है? अपना राइट आंसर टिक करें। जी दोस्तों, अगर आप ऑप्शन बी के साथ जा रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, 2005 में। व्याख्या देखते हैं। छत्तीसगढ़ राज्य द्वारा शाकंभरी योजना 2005 में प्रारंभ की गई थी। इस योजना का उद्देश्य निजी स्रोतों से सिंचाई रकबे में वृद्धि करना तथा उपलब्ध प्राकृतिक जल स्रोतों का सिंचाई में उपयोग को प्रोत्साहन करना, ये उद्देश्य था। ठीक है दोस्तों, तो आपको याद रखना है डेट, यहाँ पे जो डेट दिया गया है 2005 में। क्लियर है दोस्तों। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। ताला गांव किस नदी के तट पर बसा है? ऑप्शन देखिए, इंद्रावती नदी, गंगा नदी, महानदी या फिर मनियारी नदी। इनमें से कौन से नदी के तट पर बसा है ये आपको बताना है। जी दोस्तों, अगर आप ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, मनियारी नदी। व्याख्या देखिए, ताला गांव बिलासपुर जिले में अमेठी ग्राम के समीप मनियारी नदी के तट पर स्थित है। यह सरबपुरी शासकों द्वारा निर्मित देवरानी जेठानी मंदिर के लिए प्रसिद्ध है। तो यहाँ पे आपको नाम याद रखना है दोस्तों, अमेठी ग्राम, ठीक है, और मनियारी नदी के तट पर। यहाँ से डायरेक्टली क्वेश्चन बनता है। तो इस क्वेश्चन में बस इतना ही। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। दयावती ने किस स्थान के जंगल सत्याग्रह में हिस्सा लिया था? ऑप्शन देखिए, रायपुर में, धमतरी में, महासमुंद में या फिर रुद्री नवागढ़ में। इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है? अपना राइट आंसर टिक करें। जी दोस्तों, अगर आप ऑप्शन सी के साथ जा रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, महासमुंद। व्याख्या देखिए, सितंबर 1930 में महासमुंद के तमोरा में जंगल सत्याग्रह किया गया। इसमें बालिका दयावती ने वन अधिकारी को थप्पड़ मार साहस का परिचय दिया। तो यहाँ पे आपको डेट याद रखना है दोस्तों, 1930 में, कहाँ पे? महासमुंद में। ठीक है दोस्तों, बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ में नहीं है? ऑप्शन देखिए, इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, कांकेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान या फिर गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान। इनमें से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ में नहीं है, ये आपको बताना है।
जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। ये छत्तीसगढ़ में नहीं है। बाकी जो तीन ऑप्शन है, इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान, कांकेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान और गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान, ये छत्तीसगढ़ में स्थित है। ठीक है, व्याख्या देखिए, क्लियर हो जाएगा। इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान बीजापुर जिले में, कांकेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान बस्तर जिले में, गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान कोरिया एवं सूरजपुर जिले में स्थित है, जबकि काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में स्थित है। यहाँ से डायरेक्टली क्वेश्चन बनता है दोस्तों, आपको याद रखना है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में स्थित है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन में बस इतना ही। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। इंदिरा कला संगीत विश्वविद्यालय खैरागढ़ की स्थापना कब हुई? कब हुई थी दोस्तों? ऑप्शन देखिए, उन्नीस सौ चौवन में, उन्नीस सौ छप्पन में, उन्नीस सौ अंठावन में या फिर उन्नीस सौ साठ में। इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है? अपना राइट आंसर टिक करें। जी दोस्तों, अगर आप ऑप्शन बी के साथ जा रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, उन्नीस सौ छप्पन में। व्याख्या देखिए, खैरागढ़ के राजा वीरेंद्र सिंह ने अपनी प्रिय पुत्री इंदिरा की स्मृति में अक्टूबर उन्नीस सौ छप्पन में इंदिरा कला संगीत विश्वविद्यालय की स्थापना की। खैरागढ़ राजमहल में संचालित यह एशिया का प्रथम संगीत विश्वविद्यालय है। क्लियर है दोस्तों? तो इस क्वेश्चन में बस इतना ही। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। पुरातत्व विभाग ने उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी में एक प्रख्यात मूर्ति खोजी जिसमें बहुत से प्राणियों के भाग सम्मिलित थे। इसे शासन ने कौन से स्थान पर रखा है? ऑप्शन देखिए दोस्तों, सिरपुर में है, मल्हार में है, रतनपुर में है या फिर तालागांव में है। इनमें से कौन से स्थान पर रखा गया है ये आपको बताना है। जी दोस्तों, अगर आप ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, तालागांव। व्याख्या देखिए, क्लियर हो जाएगा। पुरातत्व विभाग द्वारा उन्नीस सौ सत्तासी में एक मूर्ति खोजी गई जिसके अंग अलग-अलग प्राणियों के मुखाग्र से निर्मित हैं। इस मूर्ति को तालागांव में रखा गया है। इसे रुद्र शिव प्रतिमा कहा जाता है। यहाँ से डायरेक्टली क्वेश्चन बनता है दोस्तों, आपको याद रखना है रुद्र शिव प्रतिमा कहाँ स्थित है, तो आपको याद रखना है तालागांव में। क्लियर है दोस्तों? बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ और आज का अंतिम क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए है जिसका आंसर आप लोग को डिटेल से कमेंट बॉक्स में देना है। दंतेवाड़ा जिले के विभाजन से बना नया जिला बीजापुर अस्तित्व में आया, कब आया दोस्तों? ऑप्शन दिए हुए हैं यहाँ पे, अपना राइट आंसर कमेंट बॉक्स में टिक करेंगे।
तो आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन है या डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। अगर आपका कोई सजेशन है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक खुश रहे, दूसरों को भी खुश रखें। जय हिंद।